और इस वक्त इजराइल गाजा युद्ध से जुड़ी हुई बड़ी खबर, I D F के खीरबेत मार बेस पर जबरदस्त अटैक हुआ है। इजरायली बेस पर हिजबुल्लाह की ड्रोन स्ट्राइक हुई है। हिजबुल्लाह ने हमले से जुड़ा वीडियो भी जारी किया है। और बीते अड़तालीस घंटे से Ukraine लगातार दहल रहा है। Ukraine के आधा दर्जन से ज्यादा प्रांत, कई शहरों में रूसी ड्रोन और मिसाइल गदर मचा रहे हैं। यूक्रेनी सैनिकों को बलि ले रहे हैं, यूक्रेनी सेना को सरेंडर करने पर मजबूर कर रहे हैं। और जानते हैं इस बार पुतिन ब्रिगेड ने Ukraine विनाश की पटकथा किस हथियार से लिखी? तो वो है रूसी डिफेंस की के एच सीरीज, जिसे बनाया तो सोवियत दौर में, लेकिन उसका असली इस्तेमाल आज की तारीख में पुतिन कर रहे हैं, वो भी बारूदी बम वर्षकों के जरिए। आखिर कैसे, देखिए इस रिपोर्ट में।
नौ प्रांत, सत्रह शहर और अड़तीस इलाके, जहां रूसी सेना ने चार सौ से ज्यादा विस्फोटक हमले किए। यूक्रेनी सेना में कोहराम मचा दिया। यूक्रेनी राष्ट्रपति ज़ेलेंस्की को सन्न कर दिया। जिस अंदाज में बीते चौबीस घंटों से Ukraine धधक रहा है, जिस तरीके से Ukraine के अलग अलग प्रांतों, जिलों और शहरों में विनाश लीला दिखाई दे रही, उससे सिर्फ कीव ही नहीं बल्कि नाटो हेडक्वार्टर से लेकर पेंटागन तक में खलबली मची हुई। हैरान करने वाली बात यह है कि कुछ वक्त पहले Ukraine ने दावा किया था कि वो वेस्ट से मिले हथियारों के दम पर पुतिन की ब्रिगेड को सरेंडर करने पर मजबूर करेगा, लेकिन ज़ेलेंस्की ब्रिगेड एक्शन में आती उससे पहले ही पुतिन ने अपनी जंगी सनक के चलते Ukraine के कोने कोने में तबाही मचा दी। इतना बम गोला बारूद बरसा, ऐसा बारूदी बवंडर उठा जिसकी कल्पना भर से ही रूह कांप जाए।
मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो Ukraine में तबाही मचाने के लिए, बारूदी विनाश का भीषण ट्रेलर दिखाने के लिए रूसी डिफेंस ने के एच सीरीज की क्रूज मिसाइलों का इस्तेमाल किया। रूस ने हाइपरसोनिक किंजल मिसाइल से Ukraine पर अटैक किया। दावा है कि बीते तीस दिनों में रूस पैंतीस सौ मिसाइलें दाग चुका है। आपको बता दें कि अड़तालीस घंटे पहले रूस ने Ukraine पर kamikaze drone, guided aerial bomb और मिसाइलों से ताबड़तोड़ हमले किए थे। लेकिन दावा किया जा रहा है कि खासकर रूसी डिफेंस Ukraine को दहलाने के लिए क्रूज मिसाइलों को इस्तेमाल कर रहा है, वो भी के एच सीरीज की। आखिर क्यों, यह आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले आप रूसी डिफेंस के बारूदी जखीरे में मौजूद के एच सीरीज मिसाइलों की ताकत और खासियत के बारे में जान लीजिए।
वैसे मौजूदा वक्त में रूस K H fifty five, K H one zero one और K H triple five cruise मिसाइलों का इस्तेमाल कर रहा है। इन सभी मिसाइलों को सोवियत दौर में तैयार किया गया। आखिर कैसे ये मिसाइलें वॉर जोन की विनाशक शिकारी बनी, ये भी जान लीजिए। के एच सीरीज की सभी मिसाइलें हवा से दागे जाने वाले ब्रह्मास्त्र हैं। रूसी डिफेंस की ये मिसाइल दो सौ किलोटन के वॉरहेड दागने में सक्षम है। के एच सीरीज वाली मिसाइलों की मारक क्षमता करीब पच्चीस सौ से तीन हज़ार किलोमीटर तक की है। इस विध्वंसक मिसाइल का कुल वजन करीब एक हज़ार छह सौ पचास से दो हज़ार चार सौ तक किलो तक के बीच में होता है। इन मिसाइलों के जरिए थर्मोन्यूक्लियर या फिर कन्वेंशनल वॉरहेड भी दागे जा सकते हैं। के एच सीरीज की सभी मिसाइलों में इनर्शियल गाइडेंस और डॉपलर रडार लगे होते हैं।
अस्सी के दशक में के एच सीरीज की क्रूज मिसाइलें रूसी वायुसेना के बेड़े में शामिल हुई थी और इसका सबसे पहला इस्तेमाल सीरिया सिविल वॉर में रूस ने किया था, वो भी T U one sixty White Swan bomber के जरिए। और अब इन्हीं के एच सीरीज की मिसाइलों से रूसी डिफेंस Ukraine के अलग अलग शहरों को निशाना बना रहा है, भीषण तबाही मचा रहा है। जानते हैं क्यों?
दरअसल Ukraine के पास क्रूज मिसाइलों को रोकने वाला डिफेंस सिस्टम नहीं है। सिर्फ अमेरिकी पेट्रियट मिसाइल सिस्टम ही इन्हें इंटरसेप्ट कर सकता है, लेकिन यूक्रेनी सेना के पास पेट्रियट डिफेंस सिस्टम की मिसाइलें नहीं। दरअसल रूसी डिफेंस लगातार पेट्रियट मिसाइल डिफेंस सिस्टम को टारगेट कर रहा है, लिहाजा Ukraine के पास अब जो भी पेट्रियट सिस्टम मौजूद हैं उन्हें Ukraine ने अपने एयरफील्ड और बड़े शहरों की सुरक्षा में लगा रखा है, जबकि बाकी Patriot defence system missile crisis से जूझ रहे हैं। हालांकि Ukraine ने अमेरिका से पेट्रियट डिफेंस सिस्टम की मांग की, लेकिन पेंटागन ने अब तक पेट्रियट डिफेंस सिस्टम और उसकी मिसाइलें डिलीवर नहीं की, जबकि पोलैंड ने तो पेट्रियट सिस्टम Ukraine को देने से इनकार कर दिया। बस Ukraine की इसी लाचारी का फायदा रूसी ब्रिगेड उठा रही और Ukraine पर ताबड़तोड़ क्रूज मिसाइलों से प्रहार कर रही। Bureau report, T V nine Bharatvarsh.